Hello friends, welcome to Bpscquest. तो फ्रेंड्स हम लोग क्या करते हैं, आज बिहार का बजट एक बार देख लेते हैं। और ये जो बिहार का बजट अभी हमने तैयार किया है, इसका मैं सोर्स आपको मेंशन कर देता हूँ एक बार, ताकि अगर आपको ज़रूरत हो तो आप डायरेक्ट सोर्स से भी पढ़ सकते हैं। इसको लिया गया है जैसे कि अपना ये बिहार, बिहार गवर्नमेंट के साइट पे जो डाटा अवेलेबल है, इसके साथ साथ जो एसपीडी अपना बुक आता है एसपीडी के करंट अफेयर से, और इसके अलावा एक महेश बर्नवाल का एक बुक आता है करंट अफेयर का, तो वहाँ से मतलब बिहार स्पेशल बुक आता है। तो ये तीन सोर्सेज को यूज करके इस डाटा को तैयार किया गया है। तो आप चाहे तो इस, अ, डाटा को डायरेक्ट इन तीनों बुक से भी देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं Bihar budget 2024-25 के इंपॉर्टेंट डाटा को। इस अभी देखिए Bihar budget 2024-25 है, ये किसके द्वारा पेश किया गया? सम्राट चौधरी के द्वारा। और सम्राट चौधरी के द्वारा बजट, जो बिहार का बजट है, ये पहली बार पेश किया गया है। बिहार का जो बजट है 2024-25, इसको 13 फरवरी 2024 को कहाँ पेश किया गया? इसको पेश किया गया असेंबली में। और किसके द्वारा पेश किया गया? तो पेश किया गया सम्राट चौधरी के द्वारा। अब देखिए बजट का जो मेन फोकस था, मेन फोकस था education, health, road and social welfare. Education, health, road and social welfare इस बजट का मेन फोकस था। तो अगर बजट का मेन फोकस है एजुकेशन और हेल्थ, तो जाहिर सी बात है कि हेल्थ और एजुकेशन डिपार्टमेंट पर सबसे ज्यादा व्यय किया जाने का संभावना है यहाँ पे, जो कि हम लोग आगे डाटा में भी देख लेंगे कि एजुकेशन और हेल्थ डिपार्टमेंट पे कितना व्यय किया गया है, मतलब कितना इन्वेस्ट किया गया है इस बजट के थ्रू। अब देखिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं बजट का साइज। तो देखिए यहाँ जो भी ब्लैक कलर से, अ, जो भी मेंशन होगा डाटा, वो प्रीवियस ईयर का डाटा होगा, तो उसको हम लोग कंपेयर करेंगे करंट ईयर के डाटा से। तो उसको मैं एक बार बताते चलूंगा, लेकिन इतना ध्यान रखना है कि जो ब्लैक कलर में डाटा लिखा हुआ है वो कौन सा डाटा है, वो प्रीवियस ईयर का डाटा है। तो इस बार अगर हम लोग बजट का बात करें तो ये बजट कितने करोड़ का था? 2,78,725 करोड़। बस यही एक डाटा आपको याद रखना है। इसके अलावा हम लोग सारा डाटा बाद में क्या करेंगे, एक याद करने का ट्रिक देख लेंगे, लेकिन हमें याद क्या रखना है कि जो बजट था इस बार कितने का था, 2,78,725 करोड़ का ये बजट था। और पॉइंट वाला डाटा मैं मेंशन नहीं करूंगा, यहाँ लिखा हुआ है, आप बाद में जब याद करेंगे उस समय आप खुद ही इसको देख लेंगे। तो देखिए इस बार जो बजट पेश हुआ कितने का था, 2,78,725 करोड़ का, और पिछले बार कितना था, 2,61,885 रुपए का। तो जो इस बार का जो बजट है, ये बजट कितना, अ, इंक्रीमेंट हुआ है पिछले बार के अपेक्षा, 6.4% से इंक्रीमेंट हुआ है। तो हम लोग क्या करते हैं, एक ट्रिक देखते हैं। देखिए चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह और पीछे लगा दीजिए जीरो। तो इसमें कितना इंक्रीमेंट हुआ है, 6.4% का तो इंक्रीमेंट हुआ है, लेकिन अगर हम लोग करोड़ में बात करें, मतलब कि, अ, अगर हम लोग क्वांटिटी में बात करें, तो ये 16,840 करोड़ रुपए का एक्स्ट्रा बजट इस बार पास हुआ है। मतलब कि इस बार जो बजट पास हुआ है, अब जाहिर सी बात है कि पिछले बजट से बहुत ही ज्यादा है।
और ये कितना ज्यादा है, 6.4%, which means देखिए चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह और जीरो, एक लाख, सॉरी, सोलह हजार आठ सौ चालीस करोड़ रुपया का इसमें बढ़ोतरी हुआ है। जहां भी तीर ऊपर जाएगा मतलब समझिए बढ़ोतरी हुआ है, और प्लस का साइन मतलब बढ़ोतरी हुआ है। आगे देखिए जो बजट है अपना, इस बजट को हम लोग फर्दर क्या कर सकते हैं, दो पोर्शन में डिवाइड, दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो बजट रिसिप्ट मतलब टोटल रिसिप्ट और टोटल एक्सपेंडिचर के फॉर्म में। अब इस रिसिप्ट को मतलब कि जो, अ, ब-, पैसा आया है उसको हम लोग फिर दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। कौन कौन सा, एक तो रेवेन्यू रिसिप्ट और दूसरा कैपिटल रिसिप्ट। मतलब कि जो रिसिप्ट हुआ है कितने फॉर्म में हुआ है, दो फॉर्म में, या तो रिसिप्ट, अ, रेवेन्यू के फॉर्म में या फिर कैपिटल के फॉर्म में। उसी तरीके से जैसे एक्सपेंडिचर हुआ है तो दो फॉर्म में हो सकता है, इसको भी फर्दर दो भाग में डिवाइड कर सकते हैं, एक तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, दूसरा कैपिटल एक्सपेंडिचर। अभी देखिए हम लोगों को यहाँ सिर्फ एक चीज या क्या याद रखना है क्या, कि जो बिहार का बजट है किस टाइप का है, ये बजट सरप्लस है। बजट सरप्लस है। सरप्लस करने का मतलब क्या हुआ कि जो आपके पास है वो एक्स्ट्रा है, मतलब वो पॉजिटिव में है। अभी देखिए अगर बजट सरप्लस का हम लोग फॉर्मूला लिखे, सरप्लस का अगर हम लोग फॉर्मूला लिखे कि कितना ज्यादा है, तो अगर हम लोग देखिए मान लीजिए आपके पास जो पैसा है और उसमें से जो आपने खर्चा कर दिया, अब इन दोनों को अगर घटा दे तो जो बचा हुआ पैसा वो निकल जाएगा। तो बजट सरप्लस बिहार का कितना का है, 200 करोड़ का बजट सरप्लस है। तो देखिए टोटल पैसा अपने पास कितना है, 2,78,725 करोड़ रुपया। अब इसमें से अगर बजट सरप्लस है तो क्या होगा, अपने पास रिसिप्ट ज्यादा होगा, तो ये कितना है 2,78,200 ज्यादा है, मतलब कि इसमें से इसमें प्लस कितना कर दीजिए, 200 करोड़ एडिशन कर दीजिए, तो 2,78,925। यहाँ आप देखिए थोड़ा सा 2,78,925 करोड़। और अगर हम लोग एक्सपेंडिचर का बात करें तो एक्सपेंडिचर जाहिर है कितना कम होगा, माइनस दो सौ करोड़ रुपया, तो ये कितना हो जाएगा 2,78,725 करोड़ रुपया। मतलब ऐसा भी बोल सकते हैं जो एक्सपेंडिचर हो कितने बजट के बराबर है, लेकिन जो रेवेन्यू रिसिप्ट है, सॉरी जो रिसिप्ट है वो क्या है, 200 करोड़ रुपया ज्यादा है। तो इस ट्रिक से हम लोग इसको याद रख सकते हैं। तो डाटा अभी अपना एक ही चल रहा है, यही वाला डाटा चल रहा है, इसी में हम लोग क्या कर दिए प्लस टू हंड्रेड करके टोटल रिसिप्ट निकाल सकते हैं 2,78,925 करोड़, और इसको डायरेक्ट हम लोग एक्सपेंडिचर में कैलकुलेट कर सकते हैं कितना, 2,78,725 करोड़ रुपया। अभी देखिए अब क्या, अब हमने क्या किया था कि जो टोटल रिसिप्ट है उसको कितने पार्ट में डिवाइड किया था, उसको दो पार्ट में डिवाइड किया था। दो पार्ट कौन कौन सा, एक तो रेवेन्यू रिसिप्ट और दूसरा कैपिटल रिसिप्ट। तो देखिए जो दूसरा डाटा हमें याद रखना है वो दूसरा कौन सा डाटा है, टोटल रेवेन्यू रिसिप्ट का। मतलब टोटल रेवेन्यू रिसिप्ट इस बार अपना कितना है, ये है 2,26,798 करोड़। तो ये है जो दूसरा डाटा हम लोगों को याद रखना है। तो एक होता है रेवेन्यू डेफिसिट। अब रेवेन्यू डेफिसिट कहने का मतलब क्या हुआ, कभी भी डेफिसिट कैलकुलेट करना है मतलब कि एक्सपेंडिचर में से आपको क्या करना है, रेवेन्यू रिसिप्ट को घटा देना है, मतलब डेफिसिट कैलकुलेट करने के लिए। तो रेवेन्यू डेफिसिट का अगर हम लोग बात करें तो क्या होगा, revenue receipt minus revenue expenditure. अभी देखिए बिहार में क्या है, रेवेन्यू डेफिसिट, डेफिसिट नहीं है, क्या है, रेवेन्यू सरप्लस है। और ये रेवेन्यू सरप्लस कितने का है, ये रेवेन्यू सरप्लस है 1121 करोड़ का। इसको हम लोग फिर वापस रिट्रैक कर लेंगे 1121 करोड़ का। तो देखिए रेवेन्यू रिसिप्ट कितने का है अपने पास, टोटल दो लाख छब्बीस हजार सात सौ अंठानवे करोड़ का। तो एक्सपेंडिचर कितना हो जाएगा, एक्सपेंडिचर कितना हो जाएगा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का अगर हम लोग बात करें तो देखिए क्या है, रेवेन्यू सरप्लस है अपना बिहार, रेवेन्यू सरप्लस है बिहार। अगर रेवेन्यू सरप्लस है इसका मतलब क्या है, एक्सपेंडिचर कम होगा, एक्सपेंडिचर क्या होगा, कम होगा, और ये कम कितना होगा, 1121 करोड़। तो जो ये वाला डाटा है रेवेन्यू रिसिप्ट का डाटा है, इसमें से कितना घटा दीजिए, 1121 करोड़ को माइनस कर दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा, दो लाख पच्चीस हजार, दो लाख पच्चीस हजार छह सौ छिहत्तर करोड़। बस इतना हम लोगों को। तो देखिए हमने क्या देख लिया, रेवेन्यू रिसिप्ट देख लिया और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हम लोगों ने देख लिया। मतलब मान लीजिए कि रेवेन्यू रिसिप्ट आपको पता है कितना है, दो लाख छब्बीस हजार सात सौ अंठानवे करोड़ है, और हमें पता है कि जो रे, अपना रेवेन्यू किस टाइप का है, बिहार का जो रेवेन्यू कैसा है, सरप्लस रेवेन्यू है, मतलब कितना का सरप्लस है, ग्यारह सौ इक्कीस सीआर का सरप्लस है। देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं, उल्टा कर रहे हैं, तो 1121 करोड़ रेवेन्यू क्या है, सरप्लस है। तो मान लीजिए जो रेवेन्यू रिसिप्ट है इसमें से क्या कर दीजिए, माइनस कर दीजिए 1121, तो कितना आ गया ये छह सात छह पच्चीस, मतलब दो लाख पच्चीस हजार छह सौ छिहत्तर क्या हो गया अपना रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो गया। अभी देखिए आपके पास टोटल डाटा पहले से है, टोटल रिसिप्ट आपको पता है, टोटल एक्सपेंडिचर पता है, और रेवेन्यू रिसिप्ट मतलब कि आपको अगर अभी पता है तो क्या करेंगे हम लोग, टोटल रिसिप्ट, टोटल रिसिप्ट में से हम लोग क्या करेंगे, अगर हम लोग रेवेन्यू रिसिप्ट को माइनस कर देते हैं तो क्या निकल जाएगा, आपका कैपिटल रिसिप्ट निकल जाएगा। तो देखिए ये डाटा हमें याद नहीं करना, हमें जस्ट कैलकुलेट करना है। डाटा हमें दो ही याद रखना है, एक और एक ये वाला दूसरा, बाकी सब हम क्या करेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे। तो अब हम लोग एक बार सारा डाटा देख लेते हैं और जो दो जो पॉइंट है याद करना है वो मैं आपको लिख करके दे दूंगा। मतलब कि दो चीज याद रखना है, एक तो क्या है, एक तो है अपना बजट किस टाइप का है, सरप्लस है, उसके बाद में अपना रेवेन्यू कैसा है बिहार का, रेवेन्यू भी सरप्लस है। तो रेवेन्यू कितने का सरप्लस है? 1121 सीआर का, और, अ, बजट कितने का सरप्लस है? 200 सीआर का। अच्छा देखिए, ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ चुका है कि बिहार का बजट किस टाइप का बजट है, सरप्लस बजट है, डेफिसिट बजट है, जीरो बजट है। जैसा कि इंडिया का आप जब भी देखेंगे तो बजट, अ, डेफिसिट क्या होता है, जीरो होता है हमेशा, मतलब कि जितना एक्सपेंडिचर है उतना ही रिसिप्ट होता है, उतना ही एक्सपेंडिचर होता है। लेकिन बिहार के केस में क्या है, ये सरप्लस है। और ये क्वेश्चन आपका अगर बिहार, अ, सीजीएल का किसी ने एग्जाम दिया होगा, सीजीएल, हाँ बिहार सीजीएल का पिछले साल किसी ने एग्जाम दिया होगा तो उसमें ये जो कैंसिल हुआ था एग्जाम उसमें डायरेक्ट ये पूछे हुए था। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको जो डाटा है जहां पे हमें काफी कठिनाई होती है उसको हम लोग याद कर सकते हैं बहुत ही आसानी से।